आपने एक नया रिसोर्स मास्टर डॉक्यूमेंट खोला है और एक नए रिसोर्स को शामिल करने के लिए तैयार हैं। इस अनुभाग में आप निम्न से संबंधित जानकारी दर्ज कर सकते हैं या देख सकते हैं। Resource code, description, type, unit of measurement, expenditure type, work centre, work centre name, basic day capacity in hours per day, basic week capacity in hours per day, man to machine ratio basis, active status, labour cost per hour, machine cost per hour, overhead cost per hour और total cost per hour. Resource के लिए एक विशिष्ट पहचान संख्या दर्ज करके शुरू करें। रिसोर्स का नाम दर्ज करें। यह निर्दिष्ट करने के लिए कि कार्य के प्रयास के लिए एक मशीन या एक मानव की आवश्यकता है। रिसोर्स और संसाधन के प्रकार का चयन करें। मशीन का चयन करें, यह इंगित करने के लिए कि यह रिसोर्स एक मशीन है। यूनिट ऑफ़ मेज़रमेंट के लिए आवर विकल्प डिफ़ॉल्ट मान है और ट्रांजैक्शंस में रिसोर्स कॉस्ट कैलकुलेशन के लिए आधार के रूप में प्रयोग किया जाता है। एक रिसोर्स द्वारा प्रोडक्शन में भागीदारी के प्रकार को इंगित करने के लिए डायरेक्ट या इनडायरेक्ट चुनें। डायरेक्ट का चयन करें, यह इंगित करने के लिए कि यह रिसोर्स प्रोडक्शन प्रक्रिया में सीधे शामिल है। इनडायरेक्ट का चयन यह इंगित करता है कि यह रिसोर्स प्रोडक्शन प्रक्रिया का समर्थन कर रहा है। वर्क सेंटर कोड का चयन करने के लिए सर्च आइकन पर क्लिक करें। एक पॉपअप प्रकट होता है। पॉपअप में से एक वर्क सेंटर कोड का चयन करें। वर्क सेंटर का नाम अपने आप आ जाता है। वैकल्पिक रूप से अगर आपको वर्क सेंटर कोड पता है तो उसे दर्ज करें। ध्यान रखें कि यह वर्क सेंटर कोड मास्टर में मौजूद होना चाहिए। निर्दिष्ट रिसोर्स के लिए प्रतिदिन के काम के आवर्स पर डे के रूप में दर्ज करें। निर्दिष्ट रिसोर्स के लिए प्रति हफ़्ते के काम के आवर्स पर डे के रूप में दर्ज करें। इस रिसोर्स के उपयोग के समय मानव की अपेक्षा मशीन क्षमता का माप करने के लिए मानव पर मशीन के अनुपात को दर्ज करें।
डिफ़ॉल्ट रूप से एक वर्क सेंटर का एक्टिव स्टेटस हाँ होता है। यह दर्शाता है कि प्रासंगिक ट्रांजैक्शंस में यह वर्क सेंटर चयन के लिए उपलब्ध है। इस रिसोर्स के लिए लेबर कॉस्ट दर्ज करें। कॉस्ट प्रति आवर दर्ज किया गया है। रिसोर्स के उपयोग के लिए मशीन कॉस्ट दर्ज करें। कॉस्ट प्रति आवर दर्ज किया गया है। इस रिसोर्स का उपयोग करने के लिए पूर्वानुमानित ओवरहेड कॉस्ट दर्ज करें। कॉस्ट प्रति आवर दर्ज किया गया है। प्रति आवर का टोटल कॉस्ट लेबर, मशीन और ओवरहेड के आधार पर किया जाता है। यह प्रक्रिया हेडर अनुभाग को पूरा करता है। अब आप इक्विपमेंट विभाग की ओर बढ़ सकते हैं।